देखो, ये जो एक्सरसाइज है 11.3 इसमें तुमको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है A square minus two A B plus B whole square equals to A minus B का होल स्क्वायर यहाँ माइनस दिख रहा है, इसलिए माइनस वाला। जहाँ प्लस दिखेगा, वहाँ पे प्लस वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो x का होल स्क्वायर इसको लिख सकते हैं। और 36 किसका स्क्वायर है? सिक्स का होल स्क्वायर है। तो ए स्क्वायर हो गया बी स्क्वायर हो गया, बीच में क्या है? माइनस टू ए बी यहाँ माइनस दिख रहा है, फिर फॉर्मूला में टू है तो यहाँ पे टू लिखेंगे। फिर ए के जगह यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे एक्स लिखेंगे। और बी की जगह यहाँ पे सिक्स है तो सिक्स लिखेंगे। अब इसको मल्टीप्लाई करके चेक करोगे, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एक्स चला आ रहा है, और ये एक्स स्क्वायर है और ये सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स है। तो A square minus two A B plus B square क्या लिखते हैं? ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो इसको भी लिखेंगे ए यानी कि एक्स माइनस बी यानी कि सिक्स, उसका क्या लिखेंगे? होल स्क्वायर। अब ये भी आंसर हो सकता है, या तो एक्स माइनस सिक्स का पावर टू है तो इसको दो बार लिख दो, ये भी आंसर हो सकता है। उसी तरीके से इसको भी करेंगे, थर्टी सिक्स पी स्क्वायर है, ये किसका होल स्क्वायर होगा? सिक्स पी का होल स्क्वायर होगा। और ये ट्वेंटी फाइव किसका होल स्क्वायर है? फाइव क्यू का होल स्क्वायर हो गया। उसके बाद इसको बीच में टू ए बी लिखेंगे तो टू लिखे, ए के जगह सिक्स पी लिखे और बी के जगह फाइव क्यू लिखे। फिर वही A square minus two A B plus B square क्या हो जाएगा? ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए के जगह सिक्स पी था, बी के जगह फाइव क्यू था, उसका होल स्क्वायर लिखेंगे। आप पावर टू ऐसे भी लिख के छोड़ सकते हैं या तो इसको दो बार लिख देंगे। दो बार मतलब ऐसे six P minus five Q और six P minus five Q answer. फिर अब <clears throat> प्लस वाला आ गया तो प्लस वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, A square plus two A B plus B square A plus B का होल स्क्वायर। तो अब यहाँ पे इसको ऐसे लिख सकते हैं थ्री एक्स का होल स्क्वायर और इसको लिख सकते हैं ये इलेवन वाई का होल स्क्वायर। इलेवन का whole square one twenty one होता है, वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर। बीच में क्या लिखना है? प्लस टू ए बी। यहाँ पे टू लिखेंगे, ए के जगह क्या है? थ्री एक्स और बी के जगह पे क्या है? इलेवन वाई। इंटू करके चेक कर लो। ऐसे यहाँ पे सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी पी क्यू, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एक्स। वैसे यहाँ पे थ्री टू ज़ा सिक्स, इलेवन सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स, एक्स वाई आ जा रहा है। तो A square plus two A B plus B square, A plus B का होल स्क्वायर। तो ए के जगह थ्री एक्स है, बी के जगह इलेवन वाई है। फिर वैसे ही इसको भी करेंगे, ए फोर को क्या लिख सकते हैं? ए स्क्वायर का होल स्क्वायर। और नाइन बी फोर को क्या लिख सकते हैं? थ्री बी स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो थ्री का स्क्वायर नाइन, बी का पावर टू टू ज़ा फोर, ए का पावर टू टू ज़ा फोर। तो बीच में क्या आएगा? प्लस टू ए बी। तो टू लिखेंगे, ए के जगह यहाँ पे ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर लिखेंगे, और बी के जगह पे यहाँ पे थ्री बी स्क्वायर है तो थ्री बी स्क्वायर लिखेंगे। चेक कर लो, टू थ्री ज़ा six, A square B square चला आ रहा है। फिर वही ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए के जगह ए स्क्वायर, बी की जगह थ्री बी स्क्वायर, उसका क्या करेंगे? होल स्क्वायर। वैसे ये वाला भी करेंगे, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो इसको लिख सकते हैं एक्स का होल स्क्वायर, फिर वन बाई एक्स स्क्वायर है, इसको ऐसे लिख सकते हैं वन बाई एक्स का होल स्क्वायर। फिर आगे क्या होगा, आगे प्लस है तो प्लस टू ए बी होगा, तो यहाँ प्लस लिखेंगे, टू लिखेंगे, एक्स ए की जगह एक्स हो जाएगा, बी की जगह वन बाई एक्स, तो ये तो ऊपर नीचे कट जाएगा, एक्स ऊपर नीचे कट जाएगा तो टू ही बचेगा, तो टू यहाँ पर भी दिया ही हुआ है तो बैलेंस हो जा रहा है पूरा, हर चीज़ ठीक है। तो A square plus two A B plus B square, क्या फॉर्मूला है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी कि x plus one by x का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ए के जगह एक्स था, बी की जगह वन बाई एक्स था, दोनों का क्या किया, होल स्क्वायर कर दिया। वैसे ये वाला भी है, इसको लिख सकते हैं एक्स का होल स्क्वायर, फिर आगे प्लस ये वन बाई फोर है, वन बाई फोर को लिख सकते हैं हम वन बाई टू का होल स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है। तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर हो गया, बीच में प्लस है तो प्लस टू लिखे फॉर्मूला से, एक्स लिखे और ये वन बाई टू लिखे, टू टू कट के क्या बचेगा, एक्स बचेगा, टू टू कट गया ऊपर नीचे, एक्स वन एक्स बचेगा। ये भी फॉर्मूला में सेट हो जा रहा है, A square plus two A B plus B square, तो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए की जगह एक्स और बी की जगह वन बाई टू था। फिर उसके बाद दूसरा जो है नंबर टू, इसमें ये वाला फॉर्मूला यूज होगा, ए का होल स्क्वायर माइनस बी का whole square equals to A plus B A minus B. मतलब अगर दो नम, दो स्क्वायर है, बीच में माइनस है, तो दोनों को एक बार प्लस करेंगे और एक बार माइनस करेंगे और ब्रैकेट में रखेंगे, मतलब इनटू का साइन होगा। तो यहाँ पे फोर पी स्क्वायर है, इसको लिख सकते हैं टू पी का होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, पी स्क्वायर और थ्री नाइन को लिख सकते हैं थ्री का होल स्क्वायर। तो देखो दो नंबर है, दोनों में स्क्वायर है, होल स्क्वायर और बीच में माइनस है, तो दोनों को एक बार प्लस करके लिखेंगे, यानी कि टू पी प्लस थ्री और एक बार टू पी माइनस थ्री। फिर वैसे ही ये वाला भी है, इसको लिख सकते हैं टू एक्स का होल स्क्वायर और वन सिक्सटी नाइन किसका होल स्क्वायर होता है, थर्टीन का, थर्टीन वाई का होल स्क्वायर हो गया। यहाँ भी टू का स्क्वायर फोर, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, थर्टीन का square one sixty nine, Y का square Y square, A square minus B square, यहाँ भी वही है, तो दोनों को एक बार प्लस करके लिखेंगे two x plus thirteen Y और एक बार माइनस करके लिखेंगे two x minus thirteen Y. फिर वैसे यहाँ भी है, इसको लिख सकते हैं थ्री एक्स वाई का होल स्क्वायर और इसको लिख सकते हैं फाइव का होल स्क्वायर। तो वही थ्री का स्क्वायर नाइन, एक्स का और वाई का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आएगा और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। फिर वही दोनों को एक बार प्लस एक बार माइनस, तो थ्री एक्स वाई के साथ फाइव को एक बार प्लस करेंगे और थ्री एक्स वाई के साथ फाइव को एक बार माइनस करेंगे। अब जहाँ देखना कि जहाँ पे स्क्वायर नहीं है, ट्वेंटी किसी का स्क्वायर नहीं होता, फोर्टी फाइव किसी का स्क्वायर नहीं होता, तो वहाँ समझ जाना तुमको कॉमन लेना पड़ेगा। ट्वेंटी और फोर्टी फाइव फाइव के टेबल में आता है, फाइव कॉमन ले लेंगे तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होता है, फोर बचेगा और यहाँ पे एक्स स्क्वायर बचेगा, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, यहाँ पे फाइव कॉमन लिए तो नाइन आएगा, फाइव से डिवाइड कर देंगे, यहाँ भी जैसे डिवाइड किए फोर आया, यहाँ डिवाइड किए नाइन आया और ये वाई स्क्वायर। अब देखो ये जो नंबर आया ये तो स्क्वायर होता है ना, फिर यहाँ पे फाइव लिखे, इसको किसका स्क्वायर लिखेंगे, टू का, टू एक्स का होल स्क्वायर, इसको किसका स्क्वायर लिखेंगे, थ्री वाई का होल स्क्वायर। यहाँ करली ब्रैकेट देना पड़ेगा क्योंकि ब्रैकेट चेंज हो रहा है।
फिर यहाँ पे वही a square minus b square तो दोनों को एक बार प्लस यानी कि two x plus three y और एक बार minus two x minus three y. Five जो कॉमन ली है वो साइड में लिखते रहेंगे। ये तो ईजी है, ठीक है, यहाँ पे सिक्सटीन है तो इसको लिख सकते हैं फोर एक्स का होल स्क्वायर और वन बाई ट्वेल्व का होल स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन आएगा और ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर आएगा और ये फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो गया। तो फिर वही a square minus b square, तो दोनों को एक बार प्लस करके लिखेंगे four x plus one by twelve और एक बार माइनस करके लिखेंगे four x minus one by twelve, answer हो गया। फिर यहाँ पे तो होल स्क्वायर लिखा हुआ है, बस सिक्सटीन वाला को थोड़ा सा जाना पड़ेगा, ये वाला तो ऑलरेडी होल स्क्वायर में लिखा हुआ है ब्रैकेट देके, सिर्फ ये जो सिक्सटीन वाला है इसको लिखना पड़ेगा फोर सी का होल स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और सी का स्क्वायर सी स्क्वायर, तो ये वाला पूरा ए हो गया है ना, ये पूरा ए हो गया और ये वाला बी हो गया, तो a square minus b square, तो पूरा वही a plus b a minus b, तो इसको इसके साथ इसको एक बार प्लस करेंगे, इसके साथ इसको एक बार माइनस करेंगे, तो two a plus three b के साथ हम एक बार फोर सी क्या किए, प्लस किए, और two a plus three b के साथ फोर सी एक बार माइनस किए, आंसर हो गया बस। अब आगे अगर सम देखें ये वाला, तो इसमें देखो ये भी एक क्यूब है, तो क्यूब तो कॉमन नहीं होता, एक्स किसी का स्क्वायर, क्यूब तो किसी का स्क्वायर नहीं होता, एक्स किसी का स्क्वायर नहीं होता, तो कॉमन लेना पड़ेगा। जब देख लेना स्क्वायर नहीं हो रहा मतलब कॉमन, तो यहाँ पे तीन एक्स है, यहाँ एक एक्स है, तो एक एक्स कॉमन हो जाएगा, तीन में से एक एक्स जाएगा, दो एक्स बचेगा, एक एक्स कॉमन हो गया, यहाँ से ट्वेंटी फाइव बच गया। अब तो समझ में आ ही जा रहा है, इसको लिख सकते हैं एक्स का होल स्क्वायर, इसको लिख सकते हैं फाइव का होल स्क्वायर, फिर वही a square minus b square, तो एक्स के साथ फाइव को एक बार प्लस करेंगे और एक्स के साथ फाइव को एक बार माइनस, और जो कॉमन लिए थे साइड में लिखते रहेंगे। यहाँ भी देखो वैसा ही कुछ है, ए प्लस बी किसी का स्क्वायर नहीं होता, a plus b whole cube किसी का स्क्वायर नहीं होता, तो कॉमन लेना है, दोनों में क्या कॉमन है, ए प्लस बी है, तो ए प्लस बी क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे ए प्लस बी कॉमन लिए तो यहाँ से नाइन बचा, ए प्लस बी तीन था, एक कॉमन चला गया, तो ए प्लस बी कितना बचेगा, तीन में से एक गया तो दो, और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे एक ही ए प्लस बी था तो वो तो एक ही ए प्लस बी था, वो तो कॉमन चला गया, तो यहाँ से सिर्फ ट्वेंटी फाइव बचेगा। फिर ये प्लस बी जो कॉमन लिए उसको साइड में लिखते रहेंगे, इसको फिर होल स्क्वायर में लिखेंगे, ये वाला थ्री का होल स्क्वायर होता है और ये ए प्लस बी है, इसका क्या किया, करली ब्रैकेट देके स्क्वायर कर दिए, तो थ्री का स्क्वायर नाइन और ए प्लस बी का whole square a plus b whole square. अब माइनस ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं फाइव का होल स्क्वायर, यहाँ पे ब्रैकेट स्क्वायर ब्रैकेट देना पड़ेगा, ब्रैकेट दो तीन ठो आ जा रहा है इसलिए। फिर उसके बाद ए प्लस बी कॉमन में लिख देंगे, ये वाला फिर वही ए स्क्वायर हो गया और माइनस बी स्क्वायर हो गया, तो इसको और फाइव को एक बार प्लस करेंगे और एक बार माइनस करेंगे, तो three into a plus b इसके साथ फाइव को एक बार प्लस किए और three into a plus b इसके साथ फाइव को एक बार माइनस किए, आंसर हो गया। फिर वैसे ही यहाँ पर थोड़ा आगे जैसे जैसे बढ़ोगे थोड़ा ट्रिकी होता जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखे x का होल स्क्वायर, यहाँ से माइनस कॉमन ले लो, माइनस कॉमन लेंगे सबका साइन चेंज करेगा। इसको लिख सकते हैं y का होल स्क्वायर, फिर आगे माइनस कॉमन लिए तो ये प्लस हो गया, फिर यहाँ पे ये प्लस हो गया, प्लस हो गया, वन को लिख सकते हैं वन का होल स्क्वायर, तो ए स्क्वायर हो गया, बी स्क्वायर हो गया, बीच में क्या आएगा टू ए बी आएगा। अब माइनस कॉमन लिए इसीलिए सबका साइन चेंज हो गया, तो टू लिखे, ए के जगह वाई लिखे, बी के जगह वन लिखे, तो देखो प्लस टू वन ज़ा टू वाई आ जा रहा है। फिर यहाँ पे x का होल स्क्वायर लिखे और a square plus two a b plus b square क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो वाई ए था और बी वन था तो उसका होल स्क्वायर कर दिए। फिर वही आ गया, दोनों का होल स्क्वायर है, बीच में माइनस है, दोनों को एक बार प्लस करेंगे और एक बार माइनस करेंगे। तो x के साथ y plus one को एक बार प्लस किए और x के साथ y plus one को माइनस करेंगे। माइनस जब करेंगे तो ये वाला साइन चेंज हो जाएगा, प्लस से क्या हो जाएगा माइनस, आंसर हो जाएगा। फिर वैसे ही यहाँ भी करना है, यहाँ पर इसको लिख सकते हैं p का होल स्क्वायर और इसको लिख सकते हैं टू क्यू क्यू का होल स्क्वायर। तो टू का स्क्वायर फोर और क्यू का स्क्वायर क्यू स्क्वायर, तो बीच में माइनस है तो क्या होगा माइनस टू ए बी होगा। तो टू लिखेंगे फॉर्मूला से, ए के जगह पी लिखेंगे और बी के जगह टू क्यू लिखेंगे। इंटू करके चेक कर लो, टू टू ज़ा फोर पी क्यू चला आ रहा है और ये लास्ट में माइनस are का होल स्क्वायर इसको लिख देंगे। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक a square minus two a b plus b square है, तो क्या हो जाएगा ए माइनस बी का whole square, a square minus two a b plus b square, a minus b का होल स्क्वायर। ए के जगह पी था और बी के जगह टू क्यू था। फिर आगे जो माइनस are का होल स्क्वायर है उसको लिखेंगे। फिर से देखो वही आ गया, ए दोनों का स्क्वायर है, बीच में माइनस है, दोनों को एक बार प्लस करेंगे एक बार माइनस, तो p minus two Q के टू क्यू के साथ आर एक बार प्लस करेंगे और p minus two Q के साथ आर एक बार माइनस करेंगे। फिर वैसे ही यहाँ भी है, यहाँ पर फोर ए स्क्वायर को हम लिख सकते हैं टू ए का होल स्क्वायर, और ये जो फोर ए है इसको यहाँ पे लिख दे रहे हैं plus two into two a into one, और ये जो वन है वन को लिख दे रहे हैं वन का होल स्क्वायर, और माइनस फोर बी के स्क्वायर को लिख दिए टू बी का होल स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ पे इसको लिखे फोर ए का, फोर ए का स्क्वायर को लिखे टू ए का होल स्क्वायर, फिर वन को लिखे वन का होल स्क्वायर, तो ए कितना है टू ए और बी कितना है वन, तो बीच में क्या आएगा प्लस टू ए बी, तो प्लस टू लिखे फॉर्मूला से, ए के जगह टू ए लिखे, बी की जगह वन लिखे, तो टू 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 ज़ा फोर वन ज़ा फोर ए चला आ रहा है, और इसको ऐसे होल स्क्वायर में लिख दिए। फिर यहाँ पे वही a square plus two a b plus b square, यानी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ये वाला टू बी का होल स्क्वायर। फिर वही दो स्क्वायर है, बीच में माइनस है, दोनों को एक बार प्लस करो तो टू ए प्लस वन के साथ टू बी को एक बार प्लस करके लिखेंगे और टू ए प्लस वन के साथ टू बी को एक बार माइनस करके लिखेंगे। हो सकता है आंसर में आगे पीछे उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। फिर इसमें भी इसको 625 है, 625 किसका स्क्वायर होता है, 25 का होल स्क्वायर, 25 25 ज़ा 625, और पी फोर क्या होता है, पी स्क्वायर का होल स्क्वायर, टू टू ज़ा फोर हो गया। फिर वही देखो दोनों का स्क्वायर है, बीच में माइनस है, तो दोनों को एक बार प्लस करेंगे तो 25 के साथ पी स्क्वायर एक बार प्लस करेंगे और 25 के साथ पी स्क्वायर एक बार माइनस करेंगे। यहाँ पे आंसर हो जाता, लेकिन क्या है कि यहाँ पे ये जो प्लस वाला है उसका तो फैक्टराइजेशन नहीं होगा, इसका फिर से फैक्टराइजेशन हो सकता है। ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं फाइव का होल स्क्वायर और ये वाला पी का whole square, five square twenty five. फिर से वही फार्मूला में ये सेट हो जा रहा है, ये दोनों का स्क्वायर है, बीच में माइनस है, तो दोनों को एक बार प्लस करेंगे, फाइव के साथ प्लस पी करेंगे और फाइव के साथ माइनस पी करेंगे, आंसर हो जाएगा। यहाँ पर ये जो सम है इसको भी उसी हिसाब से हमको सेटिंग करना है। तो यहाँ पे देख रहे हो जो बाकी सब तो स्क्वायर है और ये बी सी है, बी सी यानी बी और सी का स्क्वायर होगा, ए को साइड रखना है। तो सिक्सटी फोर किसका स्क्वायर होता है, एट का, तो एट ए का होल स्क्वायर कर दिए, सिक्सटी फोर ए स्क्वायर हो जाएगा। फिर हम यहाँ पे माइनस कॉमन लेंगे और ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे। ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे तो नाइन बी स्क्वायर को लिखेंगे थ्री बी का होल स्क्वायर। अब माइनस कॉमन लिए तो प्लस क्या हो जाएगा, माइनस, और ये लास्ट वाला माइनस को हम लिखेंगे प्लस। और फोर्टी नाइन किसका स्क्वायर होता है, सेवन का, सेवन सी का होल स्क्वायर। तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस से प्लस, प्लस से माइनस, तो ए स्क्वायर हो गया, बी स्क्वायर हो गया, बीच में क्या आएगा, माइनस है तो माइनस टू ए बी आएगा। तो टू लिखे, ए के जगह थ्री बी लिखे और बी के जगह सेवन सी लिखे। अब मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हो, टू थ्री ज़ा सिक्स, सेवन ज़ा फोर्टी टू बी सी चला आ रहा है। तो ये वाला कॉपी किए एट ए का होल स्क्वायर और ये वाला A square minus two A B plus B square, क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। फिर वही देखो दो स्क्वायर है, बीच में माइनस है, दोनों को एक बार प्लस, तो एट ए के साथ three B minus seven C को एक बार प्लस करके लिखेंगे और एट ए के साथ इसको माइनस करके लिखेंगे, लेकिन माइनस करके लिख रहे हैं तो इसलिए इसका साइन चेंज हो जाएगा, तो ये थ्री बी माइनस से प्लस सेवन सी आंसर हो जाएगा। फिर देखो लास्ट की तरफ कुछ सम है, लास्ट की तरफ जो सम है उसमें वही फार्मूला हमको यूज़।